रुतिक रौशन ने हाल ही में ट्वीट किया था जिसमें गणपती को कृष के रूप में दिखाया गया था उन्होंने लिखा कि गणपती कृष फोर को आशिरवात दे रहे हैं रुतिक के इस ट्वीट का मतलब निकाला गया कि कृष फोर जल्द ही बनने वाली है और राकेश रौशन ने इसकी पुष्टी कर दी राकेश रौशन ने कहा कि मेरी पत्नी ने ये फोटो दिखाया और मुझे लगा कि अब इस सीरीज का चौथा भाग बनाया जाना चाहिए राकेश रौशन के अनुसार उनके पास एक आईडिया है जिस पर वे काम कर रहे हैं कृष फोर के शूटिंग अगले साल शुरू होगी और इसे कृस्मस दोहजार अधारव पर रिलीस किया जाएगा यदि ऐसा होता है तो कृस्मस पर इस फिल्म की टकर आनंद एल ड्रॉई की फिल्म से होगी जिसमें शारुक खान है कृष तरब है कि 26 जनवरी को भी शारुक की रईस और रितिक की काबिल रिलीस हो रही है